नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके ही अपने YouTube channel stock market today पे। दोस्तों, ruchi soya के बाद एक और स्क्रिप्ट जिसने सबका ध्यान अपनी तरफ आकर्षित किया है वो है alok industries. Ruchi soya के शेयर प्राइस में 8000% की बढ़ोतरी के बाद और alok industries में 1200% की बढ़ोतरी के बाद ये सामने आ रहा है कि सेबी को कुछ शक हो गया है कि ये वाकई Multibagger शेयर्स थे या इनमें कोई Circular Trading का शक जताया जा रहा है। इस वीडियो के माध्यम से मैं बताने की कोशिश करूंगा, जांचने की कोशिश करेंगे कि सच है क्या। Ruchi soya और alok industries को लेकर मार्केट में बहुत सारी खबरें आ रही हैं। बहुत लोगों का मानना था कि ruchi soya और alok industries एक Multibagger स्टॉक बन रहे हैं। ऐसे बहुत वीडियोस भी आपने देख लिए होंगे, लेकिन अब खबर ये सामने आ रही है कि ruchi soya और alok industries के ऊपर SEBI PROB चलाएगी। इसमें वो ये इन्वेस्टिगेट करेगी कि क्या कोई माल प्रैक्टिस तो नहीं हुई है इन दोनों की शेयर्स की ट्रेडिंग में। कुछ लोगों का ये भी मानना है कि शायद Circular Trading का एक मामला हो सकता है जो अगर अच्छे तरीके से इन्वेस्टिगेट करें तो सामने आ सकता है। इस पूरे मामले को अच्छे से समझने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखना पड़ेगा। अगर आप इन्वेस्टर हैं तो ऐसे इंसिडेंट्स आपके लिए बहुत बड़ा लर्निंग कर्व हो सकते हैं, ताकि किसी भी रैंडम इंस्ट्रक्शंस को आप फॉलो ना करें। कोई भी एडवाइस देने से पहले खुद उसके बारे में अच्छे से जानने की इच्छा रखें, उसे समझिए, परखिए, उसके बाद ही ट्रेडिंग या इन्वेस्टमेंट करने की कोशिश कीजिए। दोस्तों, उससे पहले अगर आप घर बैठे हैं और आप स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं और सोच रहे हैं कि कहाँ इन्वेस्टमेंट करने के लिए अकाउंट खोला जाए, तो जी हाँ, इंडिया की नंबर वन कंपनी जो फुल टाइम ब्रोकर है और अब डिस्काउंट ब्रोकर भी हो गई है, Angel Broking, आप उसमें अकाउंट खोल सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, उस पर क्लिक कीजिए और आज ही अकाउंट खोलिए। और दोस्तों, एक और चीज मैं अनाउंसमेंट आपको करना चाहता हूँ कि जितने भी लोग मेरे इस वीडियो डिस्क्रिप्शन पे दिए गए Angel Broking के लिंक से अकाउंट खोलते हैं उनको मेरे life time free tips group में एडमिशन मिलेगा, जो एक टेलीग्राम चैनल है मेरा। उसमें उनसे कोई फीस नहीं ली जाएगी और हमेशा उनको निफ्टी, बैंक निफ्टी और बहुत सारे स्टॉक्स के डेली लेवल एनालिसिस करके मार्केट से पहले ही दे दिए जाते हैं। तो अगर आप भी मेरे फ्री टिप्स ग्रुप का हिस्सा बनना चाहते हैं तो आज ही डिस्क्रिप्शन पे दिए गए Angel Broking के लिंक पे क्लिक कीजिए और अकाउंट खोलिए। चलिए समझते हैं ruchi soya और alok industries के ग्रोथ के पीछे की कहानी है क्या। आप सबको ये पता होगा कि ruchi soya ने बैंकरप्सी अनाउंस किया था पिछले साल के एंड तक। फिर बाबा रामदेव की कंपनी पतंजलि ने उसको खरीद लिया। उसके बाद 27 जनवरी को वो लिस्टेड हुआ फिर से। Ruchi soya ने जब बैंकरप्सी अनाउंस किया तब उसके शेयर्स बिल्कुल नीचे आ गए थे। चलिए स्क्रीन पे चलते हैं और देखते हैं उनके भाव क्या थे। उसके बाद 27 जनवरी को वो लिस्ट हुआ फिर से। Ruchi soya ने जब बैंकरप्सी अनाउंस किया था तब उसके शेयर्स बिल्कुल नीचे आ गए थे। इन्वेस्टर्स को काफी लॉस उठाना पड़ा था। Ruchi soya का मार्केट वैल्यूएशन बैंकरप्सी के पहले प्रीवियस प्रमोटर्स के अंदर बयालीस सौ बत्तीस करोड़ था, four two three two crore, वो भी नवंबर 2010 में। लेकिन पिछले 6 महीने में ruchi soya के शेयर्स ने 8,819 मतलब 8,819% की छलांग लगाई। 3 जुलाई को मार्केट बंद होने से पहले ruchi soya के शेयर्स का प्राइस था ग्यारह सौ छिहत्तर रुपए प्रति शेयर। Ruchi soya का प्रेजेंट मार्केट वैल्यूएशन है पचास हजार तीन सौ अट्ठावन करोड़, जो बहुत बड़े कंपनी जैसे Biocon, JSW steel, Aurobindo pharma, Lupin, Marico से भी ज्यादा है। पिछले 5 ट्रेडिंग सेशंस में ruchi soya लोअर सर्किट में है। 26 जून से ही इस, इस शेयर का डाउन ट्रेंड शुरू हो गया था। तब तक ये पंद्रह सौ रुपए के आसपास ट्रेड कर चुका था और आज हाल फिलहाल ग्यारह सौ छियासठ रुपए के आसपास की इसकी क्लोजिंग है।
ऐसा ही कुछ alok industries का भी हाल है। alok industries ने रीस्ट्रक्चरिंग की वजह से डीलिस्टिंग किया था और फेब 27 को फिर से उन्होंने रिलीज किया इंडेक्स में। उसके बाद से उनका शेयर बारह सौ छप्पन प्रतिशत, twelve fifty six percent increase हो चुका है, वो भी अप्रैल के बाद से। पिछले पाँच दिनों से upper circuit लगाने के बाद लास्ट दो ट्रेडिंग सेशंस में alok industries के भी लोअर सर्किट लगे हुए हैं। इनका भी मार्केट वैल्यूएशन काफी ज्यादा बढ़ा है। अब सवाल यह है कि सेबी आखिर क्यों ये कह रही है कि इनको PROB करने की जरूरत है? जिन्होंने इस पे पैसा लगाया था और बेच के निकल गए, उनके लिए ये स्टॉक अभी भी Multibagger साबित हुए हैं। लेकिन ये समझना इंपॉर्टेंट है कि ऐसा अननेचुरल ग्रोथ दिखते हुए भी कैसे इतने लोगों ने इसको खरीदा। इसका सीधा जवाब ये है कि कोरोना वायरस की वजह से देश की जनता घर पे जैसे बैठ गई, वैसे ही उनको शेयर मार्केट में पैसा इन्वेस्ट करना है, वैसे ही उनको शेयर मार्केट में पैसे इन्वेस्ट करने का नया मीडियम दिखा। एक तरीके से ये सही भी है और इसकी वजह से बहुत लोगों को फायदा भी हुआ है। लेकिन जो रिलेटिवली इनएक्सपीरियंस इन्वेस्टर्स हैं उनको मार्केट ट्रेंड्स रीड करना नहीं आता। कोई भी रैंडम एडवाइस को फॉलो करते हैं और जहाँ क्राउड है वहीं पहुँच जाती है। alok industries और ruchi soya को लेकर बहुत हवा गर्म थी। कहा जा रहा था कि पिछले एक महीने से शायद ये नए इन्वेस्टर्स इसी गर्म हवा से इंस्पायर्ड होकर इन दोनों स्टॉक्स पे टूट पड़े भारी मुनाफा कमाने के लिए, और ये कभी भी हेल्दी स्ट्रेटेजी नहीं हो सकती है। लेकिन सिर्फ यही रीजन होता तो शायद SEBI PROB करने के बारे में नहीं सोचती, उसका रीजन शायद कुछ और है। मुझे बहुत लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे मेरे टेलीग्राम चैनल पे, मेरे यूट्यूब चैनल पे, सर alok industries पे भी वीडियो बनाइए। चलिए ये वीडियो आप ही के लिए है। अब पहले समझ लेते हैं Circular Trading होती क्या है। ये एक ट्रेडिंग का इलीगल तरीका है। अगर किसी ब्रोकर या ग्रुप ऑफ ब्रोकर्स को ये पता है कि कुछ अमाउंट का बाय ऑर्डर आने वाला है तो वो उसी टाइम पर सेम अमाउंट का सेल ऑर्डर डालते हैं। इससे टोटल नंबर ऑफसेट हो जाता है, मगर इंडेक्स में वॉल्यूम डबल हो जाता है। कोई भी इंडेक्स में वॉल्यूम डबल होने से अपेरेंट रीजन ये दिखता है कि कंपनी के लिक्विडिटी फ्लो में इंप्रूवमेंट आया है, कंपनी का हाल बहुत ही अच्छा है, और ये सारे पॉजिटिव साइंस होते हैं जिसको इमेच्योर इन्वेस्टर्स समझ नहीं पाते और स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर डालते हैं। इससे ओवरऑल जो कंपनी अच्छा नहीं कर सकती होती है वो अचानक इन्वेस्टर्स की नजरों में आ जाती है और ऊपर चढ़ना शुरू हो जाती है। लेकिन जब तक लोगों को पूरा मामला पता चलता है तब तक स्टॉक अपने मैक्सिमम लिमिट तक पहुँच जाता है और फिर ऐसे गिरता है कि पूरा पैसे लेके डूबता है। इसलिए Circular Trading एक इलीगल टैक्टिक है जिसको मेजोरिटी कंट्रीज में बैन किया गया है। क्या alok industries और ruchi soya के साथ भी ऐसा ही कुछ हुआ है? अगर ऐसा हुआ है तो किसने किया है? सेबी के PROB के बाद शायद इस पे कुछ क्लैरिटी आए। alok industries और ruchi soya की तरफ से इस पर कोई कमेंट नहीं आया है। एक्सपर्ट का यह भी मानना है कि स्ट्रॉन्ग प्रमोटर प्रेजेंस और फ्लोटिंग शेयर्स के नंबर कम होने की वजह से ये प्राइस बढ़ा है, लेकिन फिर भी नंबर्स काफी एबनॉर्मल है, ये ब्रोकर्स का भी मानना है, क्योंकि फरवरी एंड के बाद से लॉकडाउन के टाइम पे जो सेलिंग चालू हुई उससे पूरे मार्केट का जो बहुत झटका पहुँचा है और अभी तक मार्केट उससे रिकवर नहीं कर पाया है कि साल में सिर्फ इन दोनों रिलेटिवली स्मॉलर कंपनीज का ये रैली बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग है। इसे इन्वेस्ट करने से पहले सिर्फ यूट्यूब मत देखा कीजिए, मार्केट को समझने की कोशिश किया कीजिए। Chart patterns, volume pattern, candle sticks pattern, data analysis, इन सारे फैक्टर्स को अच्छे से समझ के फिर किसी भी मल्टी बैगर्स या पेनी स्टॉक्स में इन्वेस्ट किया कीजिए। और एक चीज हमेशा ध्यान में रखिए कि कभी भी कोई स्टॉक में अगर अपर या लोअर सर्किट लगातार लग रहा है तो उसको अच्छे से ऑब्जर्व करने की बहुत ही ज्यादा जरूरत है इन्वेस्टमेंट करने से पहले। आगे और क्या होता है ये जानने के लिए इन दोनों शेयर्स पे हमारी नजर बनी रहेगी और आपको भी ध्यान रखना पड़ेगा। और दोस्तों ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस, ऐसी इन्फॉर्मेशन आप चाहते हैं तो प्लीज चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो don't miss the opportunity, subscribe the channel right now. Please press the bell notification ताकि सभी नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिले और सारी इन्फॉर्मेशन आपको सबसे पहले हासिल हो। न्यूज और इन्फॉर्मेशन पे सभी का अधिकार है, तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी इन वीडियोस को सोशल मीडिया प्रोफाइल्स पे अपने फ्रेंड सर्कल में प्लीज इनको शेयर जरूर किया कीजिए ताकि सभी को ये इन्फॉर्मेशन टाइम पे मिल सके। और हाँ, एंजल के लिंक पे क्लिक करके अपना अकाउंट खोलना मत भूलिएगा ताकि आप मेरे फ्री टिप ग्रुप का हिस्सा बन सकें। Thank you so much for watching this video. Take care, bye bye, जय हिंद।